जैसे इसे रूसी सेना युक्रेण पर आक्रमर तेज कर रही है वैसे वैसे अमेरिका समें पश्चिमी देशों में बेचानी बढ़ती से दिख रही है हाली में रूसी राष्च्पती ब्लादमीर पुतिन ने बताया था कि रूस ने परमाडुक शम्ता वाली अत्याधुनिक इंटर कॉंटिनेंटल बैलेस्टिक मिसाइल सर्मत सेना को सौप दी है और उसे वार ड्यूटी में भी लगा दिया गया है तब से पश्चिमी देश खासे सकते में आ गए हैं यही वज़ाए कि इन देशों की हर बढ़ाट अब उनके बयानों में भी साफ जहलक रही है अमेरिकी सामरी कमान के प्रमुख वायू सेना जंडल ने रूस पर बड़ा दाबा किया है एंथनी कॉर्टन ने कहा कि रूस अ अमेरिका और उसके सहयोग्यों के खलाब तेजी से अपनी स्थिती में सुधार कर रहा है इन परिवर्तनों की गती बढ़ रही है और अब कुछ साल पहले देखी गई तुलना में बहुत तेज है जनरल एंथनी कॉर्टन ने रूसी राश्पती पुतिन के हालिया बयान की और भी इशारा किया जिसमें पुतिन ने कहा था कि रूसी सामरिक परमाडू बलो को लगबग पूरी तरह से मॉडन कर दिया गया है साती नौसेना को लगबग सौ फीसदी उननत किया गया है जनरल ने खास तोर से रूस की अत्यादुनिक इंटर कॉंटिनेंटल बेलेस्ट से परे अपने परमाडू विकल्पों का विस्तार और आधुनिकी करन भी कर रहा है आसान शब्तों में कहें तो यदि कोई देश जल धल और वाइल तीमों जगों से परमाडू हमला करने में सक्षम होता है तो उसे नुकलियर ट्रायट देश कहा जाता है और ने चेतांग देते हुए कहा कि अमेरिकी रणनितिक ताक्ते वरतमान में ऐसी चनोतियों का सामना कर रही है जिनका अमेरिका ने कभी सामना नहीं किया है रूस चीन मिलकर और साथ में नौर्थ कोरिया और इरान की परमाडू महत्व कांख्षाओं जटिलताओं की नई परते जोड़ती हैं यह बिल्कुल महत्वपूर्ण है कि हम अपने नुकलियर ट्रायट के आदुनिकी करण को फीट से जारी रखे ऐसे में देखना काफी अहम रहेगा कि युक्रेन पर जीत हासिल करने की राह पर चल रहे रूस के विजयरत को रोकने के लिए पश्वी देश किस रणिती के तहत कदम उठाते हैं झाल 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 कि यह झाल झाल